नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल समाजशास्त्र विद मनीष पर। मित्रों, इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे फैमिली के पार्ट टू पर। इसका जो पार्ट वन है मैं पहले यूट्यूब पर डाला जा चुका है। डियर फ्रेंड्स, यदि आपको हमारे लेक्चर पसंद आ रहे हैं तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे मैं डेली एक से दो वीडियो बना रहा हूँ, यूट्यूब पर डाल रहा हूँ, जिससे आपको मिलते चले जाएँ। और सबसे ख़ास बात यह है, जो मैं बार बार हर लेक्चर में कहना पड़ रहा है मुझे, कि यदि आप हमारे लेक्चर्स को पसंद करते हैं तो आप हमारा जो है टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं वीडियोज़ और पिक्स डालता हूं। दूसरी बात यह है कि अगर हमारे वीडियोज़ आपको पसंद हैं, हमारे मैटर को आप देखिए, किसी दूसरे वीडियोज़ से, दूसरे किसी जगह से आप कंपैरिजन कर लीजिए। मैं और अगर आपको हमारा लेक्चर ज़्यादा बेहतर पसंद लगता है, ज़्यादा प्रभावी लगता है, ज़्यादा कॉम्पिटिटिव लगता है, क्योंकि आप एक शब्द मैंने प्रयोग किया है कॉम्पिटिटिव, कलरफुल और डिजिटल पर आप मत जाइए, आपको जो है ज़रूरत पड़ेगी कॉम्पिटिटिवनेस की। अच्छा मैटर, प्रभावी मैटर, सही समझाना, ये तीन अनिवार्य बातें हैं। और सबसे बड़ी बात है कि एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ, जिससे आपको बिल्कुल बर्डन नहीं पड़ता। लेकिन उसके बावजूद भी लोग जो है प्रभावी लेक्चर को छोड़कर ऐसे लेक्चर्स पर जाते हैं जहाँ सोशेस और लोगस का मतलब बताया जाता है सिर्फ। आपको अभी अंदाज़ा हो कि कितनी हाई कट ऑफ जाती है। सीरियस स्टूडेंट जो हैं उनको ये बात का आइडिया होता है जो लोग इंटरव्यू देते हैं। तो अंततः मुझे ये कहना पड़ रहा है कि आप लोग इस सीरियसनेस को समझें, और अगर कोई कैंडिडेट हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहता है तो हमें कॉल कर सकता है seven zero five four one six one two seven zero पर। हमारे लेक्चर, रिकॉर्डेड लेक्चर सभी टॉपिक पर अवेलेबल हैं और आपको पर्सनल मेंटरशिप भी प्रोवाइड की जाती है। assistant professor और PGT के लिए जो हमारी फ़ीस है वो एग्ज़ाम तक के लिए ढाई हज़ार रुपये है, जबकि यूजीसी नेट के लिए जो फीस है वो पाँच हज़ार रुपये है, जो एक साल तक के लिए वैलिड है। Thank you. अब मैं लेक्चर स्टार्ट करता हूँ। ये फैमिली का पार्ट टू है, इसमें पूरा complete हमने लिया है, जहाँ से कोई भी चीज़ छूटने की संभावना ना रहे। पार्ट वन को भी आप पहले से देख लीजिए। पहला पॉइंट है मातृसत्तात्मक परिवार। तो मातृसत्तात्मक परिवार से जुड़े हुए हैं ब्रिफाल्ट। ब्रिफाल्ट नामक समाजशास्त्री मातृसत्तात्मक परिवार से जुड़े हुए हैं और उन्होंने नायरों का अध्ययन किया था। नायर, नायर जनजाति का अध्ययन किया और पाया कि जो है समाज में जो जो सत्ता का स्वरूप है वो कहीं ना कहीं मातृसत्तात्मक है। मातृसत्तात्मक कहने से आशय होता है कि परिवार में, समाज में महिला की प्रधानता हो, जैसे मुखिया महिला होनी चाहिए।
अगले प्रकार पर आते हैं जिसे नाभिकीय परिवार कहते हैं, न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं। इसके प्रवर्तक हैं जेपी मर्डॉक। जेपी मर्डॉक क्या कहते हैं? पहले पति पत्नी और उनके बच्चे नाभिकीय परिवार में आते हैं। पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे नाभिकीय परिवार की विशेषता में आते हैं। कौन, किसने कंसेप्ट दिया है? जेपी मर्डॉक ने। एकदम क्लियर रहे, दसियों बार पूछा जा चुका है। और मैंने कल एक पचास क्वेश्चन की सीरीज डाली है, यदि आप हमारे लेक्चर से उसे मिलाएंगे तो उसमें चालीस से ज़्यादा प्रश्न मेरे लेक्चर से मिलेंगे और वो पूर्ववर्ती वर्ती प्रश्न हैं और एक तरफ से लिए गए प्रश्न हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ सेलेक्टिव बताया गया है। अगला है संयुक्त परिवार का कंसेप्ट। संयुक्त परिवार का कंसेप्ट किसने दिया है? ये दिया है हेनरी मैन और जेडी मैन ने। इन्होंने भी नायरों का अध्ययन किया है और परिवार का स्वरूप मातृसत्तात्मक ही पाया है। अगले, अगला कंसेप्ट है विस्तृत परिवार, एक्सटेंडेड फैमिलीज। ये कंसेप्ट दिया है। इसमें कहा गया है कि जो संयुक्त परि-, विस्तृत परिवार वे परिवार हैं जिसमें संयुक्त परिवार से के इतर भी अन्य संबंधी आते हैं। और इसे ही गेरार्ड ने कहा है कि जिसमें तीन या अधिक पीढ़ी के रिस-, लोग हों, तीन या अधिक पीढ़ी के लोग जुड़े हों और प्लस रक्त मूलक परिवार के लोग भी जुड़े हों, तो उसे गेरार्ड ने संयुक्त परिवार कहने की कोशिश की, सॉरी, उसे विस्तृत परिवार कहने की कोशिश की है। अगला है विवाह संबंधी परिवार। तो दाम्पत्य जीवन, जैसे पति पत्नी, पति पत्नी ये विवाह संबंधी परिवार का निर्माण करते हैं, साली, देवर इत्यादि। अगला है रक्त संबंधी परिवार। रक्त संबंधी परिवार के बारे इसमें कहा गया है कि विवाह की अपेक्षा रक्त को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, यानी कि अपने पत्नी की अपेक्षा सगे भाई को, साली की अपेक्षा जो है साले की अपेक्षा अपने छोटे भाइयों को ज़्यादा महत्व दिया जाना। अगला है संतानात्मक परिवार। संतानात्मक परिवार, इसमें कहा जाता है बच्चों को, इसमें क्या होता है कि बच्चों का परिवार में दबाव बना रहे, यानी कि माँ बाप से ज़्यादा बच्चों के हिसाब से परिवार का संचालन हो, उसे संतानात्मक परिवार कहते हैं। क्लियर हो रहा होगा एकदम सिंपल। जैसे किसी परिवार में जो है माँ बाप उतने प्रभावी नहीं होते तो बच्चे घर की कमान संभालते हैं, बच्चे सारे कार्य संपादित करवाते हैं। अगला है नाभिकीय परिवार, न्यूक्लियर फैमिली, नाभिकीय परिवार। इसके बारे में लॉयड वार्नर ने दो शब्द प्रयोग किए हैं। पहला है जन्ममूलक और दूसरा है प्रजनन मूलक परिवार। जन्ममूलक परिवार और प्रजनन मूलक परिवार की बा-, के बारे में बात कही है। आगे बढ़ते हैं, रॉल्फ लिंटन के शब्दों में, रॉल्फ लिंटन के शब्दों में ये सम जो है समरक्त परिवार और विवाह संबंधी परिवार की बात करते हैं। समरक्त परिवार का मतलब है जैसे ऐसे रिश्तेदार जो ब्लड रिलेटेड हों, जैसे छोटा भाई, बहन, माँ इत्यादि। जबकि विवाह संबंधी जो है परिवार बनता है उसमें जैसे सास, ससुर, साले, साली, ये सब जो है रिश्तेदार आते हैं। तो लिंटन समरक्त परिवार और जो है विवाह संबंधी परिवार की बात करते हैं। अब लीपले के शब्दों में देखते हैं, ये सारे पूछे गए हैं किसी ना किसी एग्जाम में, अभी टेस्ट करवाएंगे आपको सामने पता चलेगा। लीपले चार प्रकार बताते हैं। शाखा परिवार या तना परिवार की बात करते हैं, पितृसत्तात्मक परिवार की बात करते हैं, विशिष्ट परिवार की बात करते हैं और अस्थायी परिवार की बात करते हैं। शाखा परिवार क्लियर, पितृसत्तात्मक परिवार, विशिष्ट परिवार और अस्थायी परिवार की बात करते हैं। विलमंट अंग, दो लोग जो हैं ये लोग बात करते हैं सममित परिवार, सिमेट्रिक फैमिली के बारे में बात करते हैं, सममित परिवार के बारे में बात करते हैं। जबकि एस टी किम्बाल बात करते हैं पूर्व औद्योगिक परिवार के बारे में, यानी कि औद्योगिकरण से पहले जो परिवार का जो स्वरूप था। और वहीं गोल्ड थोर्प, गोल्ड थोर्प अपने अध्ययन में निजी परिवार की बात करते हैं। गोल्ड थोर्प निजी परिवार की बात करते हैं, यानी प्राइवेट फैमिली, न्यूक्लियर फैमिली की बात करते हैं। और जो एस टी किम्बाल हैं उन्होंने किताब भी लिखी फैमिली कम्युनिटी इन आयरलैंड। आगे बढ़ते हैं, स्वायत्त मूलक परिवार के बारे में बात करते हैं। स्वायत्त मूलक परिवार, इसमें क्या कहा गया कि पति और पत्नी दोनों स्वायत्त निर्णय लेते हैं, यानी पत्नी अपना निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, जबकि पति भी अपने तरीके से अपने निर्णय लेने के लिए जो है स्वतंत्र है। ऐसे समाज ज़्यादातर आपको वेस्टर्न सोसाइटीज़ में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अगला परिवार है तना परिवार। तना परिवार लीपले ने कंसेप्ट दिया है, लीपले ने। इसके बारे में क्या कहा जा रहा है कि इसमें क्या होता है कि जैसे मान लो कि चार भाई हैं, एक जर्मनी में रहता है, एक फ्रांस में रहता है, एक इंडिया में रहता है, एक स्पेन में रहता है, लेकिन वो गेट टुगेदर वो जब होता है, कोई पार्टी प्रोग्राम होता है, फंक्शन होता है, कोई ऐसी घटना दुर्घटना होती है, तब वो लोग मिलते हैं। तो ऐसे परिवार को लीपले कहते हैं तना परिवार। अब जेपी मर्डॉक के संदर्भ में देखते हैं। जेपी मर्डॉक की बुक है सोशल स्ट्रक्चर, सामाजिक संरचना। उसमें वो कहते हैं कि जो नाभिकीय परिवार है, न्यूक्लियर फैमिली है, वही सार्वभौमिक परिवार है, यानी कि इस परिवार का जो स्वरूप है वो ज़्यादातर न्यूक्लियर फैमिली का है। इनकी पुस्तक है सोशल स्ट्रक्चर, उसमें ऐसा ही पाते हैं। अगला थिंकर है टॉलकॉट पार्सन्स, इनकी पुस्तक है man and civilization, man and civilization. उसमें वो परिवार को एक फैक्ट्री कहते हैं, परिवार को एक फैक्ट्री कहते हैं। जबकि आगे बढ़ते हैं रोजन एंड हैरिस के शब्दों में। रोजन एंड हैरिस कैसे कहते हैं? रोजन एंड हैरिस स्वासी का अध्ययन करते हैं, स्वासी जनजाति है उसका अध्ययन करते हैं और वो बताते हैं, कहते हैं कि जो है नाभिकीय परिवार भी परिवार का एक जो है प्रकार है, एक स्वरूप है जो देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं वोगल के शब्दों में। वोगल अध्ययन करते हैं अमेरिका के परिवारों का और वहाँ पर वो भावनात्मक अशांत बच्चे की भांति परिवार को देखते हैं। वोगल सीधा ऐसे कोटेशंस पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में से किसने परिवार को भावनात्मक अशांत बच्चे की संज्ञा दी है, तो आपको जवाब देना होगा वोगल ने दी है, वोगल, वोगल। फिर एडमंड लीच ने क्या कहा है? एडमंड लीच की पुस्तक है द रनवे वर्ल्ड, ये कई बार पूछी गई है, द रनवे वर्ल्ड। उसमें वो जो है नाभिकीय परिवार को एक परिपथ कहते हैं, नाभिकीय परिवार को एक परिपथ यानी पाथवे कहते हैं, यानी न्यूक्लियर फैमिली ही परिवार का वास्तविक स्वरूप है। आगे बात करते हैं आर डी लेंग के शब्दों में। आर डी लेंग, इनकी पुस्तक है the politics of family, the politics of family. उसमें वो कहते हैं कि परिवार सदैव विध्वंसात्मक और शोषणकारी है। अगर पूछ लिया जाए ऐसे आ जाएगा कि परिवार को विध्वंसक और शोषणकारी किसने कहा, आर डी लेंग दे देगा, एडमंड लीच दे देगा, वोगल दे देगा, इनमें से कोई नहीं दे देगा। आपको ये फैक्चुअलिटी क्लियर होनी चाहिए। डेविड कूपर, डेविड कूपर के बारे में भी पूछा जा चुका है। इनकी पुस्तक the death of family, the death of family, उसमें क्या कहते हैं, परिवार एक निरर्थक संस्था है, यानी परिवार के होने का कोई मतलब नहीं, परिवार एक निरर्थक, निरर्थक संस्था है। अब हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स मार्क्सवादी दृष्टिकोण पर, जो परिवार को एक नकारात्मक नजरिए से परिवार की व्याख्या करते हैं, शोषण के नजरिए से परिवार की व्याख्या करते हैं, इस प्रकार के चिंतक। इसमें पहले थिंकर हैं एंजल्स, और ये कार्ल मार्क्स के फ्रेंड थे, उनके साथ इनका काफ़ी काम है। निगेशन ऑफ निगेशन की थ्योरी इन्होंने दी थी। इन्होंने बुक्स लिखी हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी एंड स्टेट, और एक बुक है द ओरिजिन ऑफ फैमिली।
The private property and state and origin of family, उसमें परिवार को एक शोषणकारी संस्था के तौर पर देखते हैं। वो कहते हैं जिनके पास पूंजी पर नियंत्रण है, जिनका पूंजी पर नियंत्रण है, वो न केवल परिवार के मुखिया का जो कामगार है उसका शोषण करते हैं, वरन समाज के सभी लोगों का, परिवार के सभी लोगों का शोषण करते हैं। क्योंकि जब उसे कम मेहनताना मिलता है तो वो परिवार को भी ठीक तरीके से खुश नहीं रख सकता और अलगावित होते चले जाते हैं। डब्ल्यू जे गुडे क्या कहते हैं? डब्ल्यू जे गुडे की पुस्तक का नाम है the world revolution and family, the world revolution and family. उसमें वो भूमिका सौदेबाजी की बात करते हैं, भूमिका सौदेबाजी की बात करते हैं परिवार के संदर्भ में व्याख्या करते हुए। आगे Anderson Anderson की पुस्तक का नाम है sociology of the family, sociology of the family. उसमें परिवार को एक नकारात्मक व्याख्या प्रस्तुत करते हैं, यानी परिवार को शोषणकारी, महिलाओं को अधिकार ना प्राप्त करने वाली संस्था के रूप में व्याख्यायित करते हैं। और यंग और विलमंट, ये इनकी पुस्तक का नाम है the symmetrics, the symmetrical family. उसमें व्याख्या करते हैं पूर्व औद्योगिक परिवार की, औद्योगिक परिवार की, सम्मित परिवार की और असममित परिवार की। यंग और विलमंट द सिमेट्रिक फैमिली में पूर्व औद्योगिक परिवार, औद्योगिक परिवार, सममितिक परिवार और असममितिक परिवार की व्याख्या करते हैं। आगे बात करते हैं परिवार के उद्भव के बारे में, परिवार का उद्भव कैसे हुआ। तो शास्त्रीय जो व्याख्याएं हैं, यानी जो पितृसत्तात्मक व्याख्याएं हैं, वो कहती हैं कि प्रारंभ में जो परिवारों का स्वरूप था वो पितृसत्तात्मक ही था, लेकिन धीरे-धीरे वो स्वरूप मातृसत्तात्मक होता चला गया। क्योंकि जो, जो मनुष्य यायावर जीवन से, जंगली जीवन से जब समुदाय में रहने लगा, जब कबीलों में रहने लगा, तो उसमें जो डोमिनेंस था वो कहीं ना कहीं पैट्रियार्कल था। लेकिन धीरे-धीरे कई अलग-अलग सेट्स में, अलग-अलग स्वरूपों में वो मातृसत्तात्मक भी होने लगा। आगे है यौन साम्यवादी व्याख्या। यौन साम्यवादी व्याख्या इसके प्रवर्तक, डियर फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को बता दूं, ऐसे प्रश्न किस स्वरूप में पूछे जाते हैं। आपके लिए प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि शास्त्रीय व्याख्या के प्रवर्तक कौन-कौन लोग हैं, ऐसे पूछा गया है। यौन साम्यवादी समाजशास्त्र, परिवार की यौन साम्यवादी व्याख्या जो है कौन-कौन समाजशास्त्री करते हैं, आपको क्लियर होना चाहिए। मार्गन करते हैं, फ्रेजर करते हैं, ब्रिफॉल्ट करते हैं यौन साम्यवादी व्याख्या। और ब्रिफॉल्ट के पुस्तक है द मदर्स, ये कई बार पुस्तक पूछी गई है द मदर्स। उसमें साली विवाह, देवर विवाह इत्यादि की भी बात करते हैं। अब बात करते हैं मातृ सत्तात्मक परिवार की। इसके प्रवर्तक कौन-कौन है? ब्रिफाल्ट है, टायलर है और बैकोफन है।
और ये ये लोग बैकोफन मानते हैं कि परिवार का स्वरूप पहले मातृसत्तात्मक था, पहले मातृसत्तात्मक था और उसके बाद वो उसका स्वरूप पितृसत्तात्मक हो गया। आप लोगों को एक जानकारी के लिए बता दें कि आप लोग पर्सनल दिमाग नहीं लगाएंगे। समाजशास्त्र में जो व्याख्याएं की गई हैं वो वैज्ञानिक हैं। अलग-अलग समाजशास्त्रियों की अलग-अलग संदर्भ क्षेत्र हैं, अलग-अलग उनकी अप्रोच लेकर उन लोगों ने स्टडी की है। इसलिए आप ये नहीं कहेंगे कि पहले किसी ने ये कहा तो अब ये कैसे हो सकता है। अलग-अलग पर्सपेक्टिव को लेकर व्याख्याएं की जाती हैं तो वो व्याख्याएं सही होती हैं। आगे बढ़ते हैं उद्विकासी सिद्धांत के बारे में। उद्विकासी सिद्धांत, इसके प्रवर्तक हैं मैकलेनन, बैकोफन, मार्गन, लुबाक और टायलर। बैकोफन, मैकलेनन, मार्गन, लुबाक और टायलर, ये लोग परिवार को उद्विकासी नजरिए से देखते हैं, यानी परिवार का स्वरूप धीरे धीरे जो है और ज़्यादा प्योरीफाइड होता चला जा रहा है। अब मार्गन के अनुसार देखते हैं, यह कई बार पूछा गया है मार्गन के अनुसार। मार्गन समरक्त परिवार सीपीएसपी इसे कहते हैं, इसे ऐसे याद रख सकते हैं सीपीएसपी। मार्गन के अनुसार परिवार की व्याख्या आ जाए तो लंबे लंबे नाम है, समरक्त परिवार, पुनः परिवार, इस तरह से, तो आप सीपीएसपी करके याद रखिए। समरक्त परिवार, समूह परिवार, युगल परिवार, पितृसत्तात्मक परिवार, एकाकी परिवार, है ना। अब अगली व्याख्या पर आते हैं जिसे कहा जाता है एक विवाह का सिद्धांत। इस सिद्धांत के प्रवर्तक हैं वेस्टरमार्क। वेस्टरमार्क, इनकी पुस्तक है the history of human marriage, the history of human marriage. इसमें वो परिवार का जन्म ईर्ष्या से बताते हैं, परिवार का जन्म हेट से बताते हैं, ईर्ष्या से बताते हैं। उनका मानना है कि परिवार का जन्म जो है ईर्ष्या से हुआ। बुक काफी इंपॉर्टेंट है, the history of human marriage, Westermarck, कई बार पूछी गई है, ये गारंटी है। अब आगे बढ़ते हैं मैकायर के शब्दों में, सॉरी मैलिनोवस्की के शब्दों में, मैलिनोवस्की के शब्दों में वो कहते हैं, इनकी पुस्तक है sex and representation in savage society, sex and representation in savage society. उसमें वो कहते हैं मनुष्य परिवार को पशु अवस्था से अपने साथ लाया है, मनुष्य परिवार को पशु अवस्था से अपने साथ लाया है। अब हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स संयुक्त परिवार पर, joint family पर, joint family पर। तो joint family होने के आधार क्या हैं? I P Desai, William J Goode, M S Gore, K M Kapadia, ये सब लोग जो है अलग अलग अनुसार जो है परिवार के, संयुक्त परिवार की बातें बताते हैं। इसके आधार क्या है? पहला तो है संपत्ति, दूसरा है अधिकार एवं दायित्व, यानी संयुक्त परिवार कैसे बने उसके लिए आधारभूत चीजें हैं। संपत्ति, एकल संपत्ति, मुखिया की प्रधानता जिसे कहते हो। अधिकार एवं दायित्व सबके नहीं होते, सबके दायित्व होते हैं लेकिन अधिकार भी परिवार पर सबका समान रूप से होता है, लेकिन मुखिया का जो है दबदबा कायम रहता है। फिर इसमें पीढ़ियों की गहराई होती है, कम से कम तीन पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते हों, इनका एक निवास हो, महिलाओं का कार्य प्रजनन संबंधी कार्य और घर में जो है खाना बनाने और इत्यादि का हो, एक पूजा स्थल हो, एक रसोई घर हो, ये सब कुछ संयुक्त परिवार के आधार है। अब आईपी देसाई, आईपी देसाई कैसे व्याख्या करते हैं? वो तीन या अधिक पीढ़ियों के लोगों को अनिवार्यता देते हैं परि-, संयुक्त परिवार होने के लिए कि तीन पीढ़ी के लोग एक साथ रहते हों। और इरावती कर्वे, इनकी पुस्तक का नाम है किनशिप ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया, उसमें वो बताते हैं कि सहनिवास यानी साथ साथ रहना और एक रसोई को बहुत महत्व देते हैं। पूछ लेगा इरावती कर्वे ने संयुक्त परिवार के कौन से दो महत्वपूर्ण आधार बताए हैं, सहनिवास और एक रसोई। हेनरी मैन के शब्दों में देखते हैं मित्रों, हेनरी मैन क्या कहते हैं? वो कहते हैं सन, हिंदू संयुक्त परिवार का समूह है जिसमें जीवित पूर्वज, पुत्र, विवाह संबंधी रिश्तेदार रहते हैं, जिसमें जीवित पूर्वज, पुत्र और विवाह संबंधी रिश्तेदार रहते हैं। अब बात करते हैं विशेषता पर। विशेषता पर पहली विशेषता क्या है? सत्तात्मक संरचना। वो कहते हैं जो संरचना है वो सत्तात्मक है। कैसे? क्योंकि जो, जो मुखिया है उसकी प्रधानता होती है, अन्य सभी लोग सहायक के रूप में कार्य करते हैं। फिर संयुक्त उत्तरदायित्व होते हैं, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी समान रूप से होती है। सब लोग परिवार को एकाकी बनाए रखने के लिए, परिवार के कार्यों के लिए, यानी परिवार का जो श्रम विभाजन है, अलग-अलग लोगों का अलग-अलग काम होगा। फिर अगला है परिवार का आकार बड़ा होता है, बिल्कुल ठीक है। सामान्य निवास होते हैं सबके और सामान्य रसोई होते हैं, सामान्य पूजा घर भी होते हैं। अब हम लोग बात करेंगे प्रकारों पर, टाइप्स पर, टाइप्स पर, प्रकार पर। आईपी देसाई क्या कहते हैं? कहते हैं चार पीढ़ी, कम से कम चार पीढ़ी के साथ लोग एक साथ रहते हों, और ये पांच प्रकार बताते हैं, फाइव टाइप्स। एकाकी परिवार, प्रकार्यात्मक संयुक्त परिवार, सत्ता सूचक परिवार, परंपरागत परिवार और सीमांत परिवार। एकाकी परिवार यानी न्यूक्लियर फैमिली जिसमें पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे। प्रकार्यात्मक संयुक्त परिवार, ऐसा संयुक्त परिवार जो फंक्शनल हो, जिसमें लड़ाई झगड़ा ना होता हो, जो सामाजिक सौहार्द के साथ रहते हो। सत्ता सूचक परिवार जिसमें मुखिया की प्रधानता हो, चाहे महिला हो या पुरुष हो, उसको क्लासीफाई नहीं किया। परंपरागत परिवार जो पीढ़ी दर पीढ़ी परंपरागत रूप से संयुक्त परिवार के प्रक्रम में चले आए आते रहे हैं। और सीमांत परिवार जो मार्जिनल फैमिलीज हैं।
किम जो है के एम कपाड़िया, के एम कपाड़िया पांच प्रकारों की व्याख्या करते हैं, इतना जरूरी नहीं था इसलिए मैंने नहीं लिखा। अगला है एडी रॉस। एडी रॉस क्या क्या बातें बताते हैं प्रकार में। वो कहते हैं सबसे बड़ा संयुक्त परिवार होना चाहिए, लघु संयुक्त परिवार होना चाहिए, एकाकी परिवार होना चाहिए। एकाकी परिवार और एकाकी परिवार के दो रूप बताते हैं। एक एकाकी परिवार जिसमें पति पत्नी अविवाहित बच्चे, दूसरा ऐसा परिवार जिसमें पति पत्नी और जैसे विडो बहन हो गई, ये सब लोग हो गए, या विवाहित बच्चे भी हो गए, ऐसे लोग भी एकाकी परिवार में आते हैं। M S Gore, M S Gore दो प्रकार मूल तौर पर बताते हैं, एक है एकाकी परिवार का और दूसरा है संयुक्त परिवार का। एकाकी परिवार और दूसरा है संयुक्त परिवार। अब बात करते हैं पी एन कोलेंडा के शब्दों में। पी एन कोलेंडा के शब्दों में ये छह प्रकार बताते हैं, छह प्रकार पी एन कोलेंडा परिवार के लिए बताते हैं, बस इतना याद रखना है। अब हम लोग कुछ स्टडीज पर बात करेंगे जो डायरेक्ट एग्जाम में पूछी जाती हैं। स्टडीज डायरेक्ट एग्जाम में आपके पूछ ली जाती हैं कि ये कहाँ का अध्ययन किसने किया, कैसे किया, ये सब कुछ काफ़ी पूछ लिया जाता है, तो आपको वो क्लियर रहना चाहिए। पहला है केटी मर्चेंट, वो उनकी बुक है the changing view on the marriage and family, changing view on the marriage and family. दूसरे हैं एडी रॉस, एडी रॉस की बुक है the Hindu family in its urban setting, the Hindu family in its urban setting. और तीसरा है A M Shah, A M Shah की इनका जो अध्ययन है वो गुजरात का है। ये गुजरात का अध्ययन करके संयुक्त परिवार की दशा दिशा की व्याख्या करते हैं। डायरेक्ट पूछ लिया जाता है प्रश्न, ए एम शाह ने कहाँ का अध्ययन किया? गुजरात का अध्ययन किया। I P Desai, I P Desai Mahuva Gujarat का अध्ययन करते हैं। डायरेक्ट पूछा गया है, आप लोग पेपर देखिए। और इनकी पुस्तक का नाम क्या है? Some aspect family in Mahuva, some aspect family in Mahua. अब बात करते हैं के एम कपाड़िया के शब्दों में। के एम कपाड़िया ये गुजरात के नवसारी का अध्ययन करते हैं, गुजरात के नवसारी का अध्ययन करते हैं, कईयों बार पूछा गया है, गुजरात के नवसारी का अध्ययन करते हैं। इनकी पुस्तक का नाम है rural family pattern, rural family pattern पूछा गया है। एम एस गोरे ये अग्रवाल का अध्ययन करते हैं, अग्रवाल जाति का अध्ययन करते हैं और इनकी बुक है urbanisation family change, urbanisation family change. और सच्चिदानंद बिहार के शाहाबाद का अध्ययन करते हैं, बीपी शाह बड़ौदा का अध्ययन करते हैं, मॉरिसन पूना का अध्ययन करते हैं, पूना का, पूरा पूना के बदलपुर का अध्ययन करते हैं और एकल परिवार के बारे में बताते हैं। और एस बटुक ये अध्ययन करते हैं मेरठ का, एस बटुक मेरठ का अध्ययन करते हैं। कुछ बुक्स ले लेते हैं जो जरूरी हैं। पहली बुक्स है द फैमिली। इस पुस्तक को कई समाजशास्त्रियों ने लिखा है। द फैमिली नाम ले लेता हूं, William J Goode, B and Locke, Morgan और वालर। जैसे कभी प्रश्न आ जाए कि द फैमिली पुस्तक किसने ली, लिखी, बी गुडे की भी आ सकती, बी गुडे ने लिखी, अलग-अलग सालों में लिखी तो साल नहीं पूछता है। और बी एंड लॉक ने लिखी है, बर्गेज एंड लॉक जिनको कहा जाता है, मार्गन ने भी लिखी है और वालर ने भी लिखी है। दे देगा कि निम्नलिखित में से द फैमिली बुक किसने लिखी, मान लो इनमें से कोई ऑप्शन ना हो तो वालर हो तो आप वो टिक करेंगे। अगला, फैमिली मैरिज एंड फैमिली पुस्तक किसने लिखी, तो निमकॉफ ने लिखी है। मैरिज एंड फैमिली पुस्तक किसने लिखी, निमकॉफ ने लिखी है, ऑकबर्न एंड निमकॉफ वाले। अगला, फैमिली पास्ट एंड प्रेजेंट पुस्तक किसने लिखी, तो ये स्टर्न ने लिखी है। आगे बात करते हैं youth family and education. Youth family and education ये किसने लिखी, ये फाल्सम ने लिखी, फाल्सम ने। आगे बात करते हैं वार एंड फैमिली, ये बात, ये पुस्तक किसने लिखी है, वार एंड फैमिली पुस्तक लिखी वालर ने। तो इस तरह से आपका जो फैमिली टॉपिक है वो पूरा कंप्लीट होता है। डियर फ्रेंड्स, यदि आप हमारे लेक्चर लगातार देख रहे हैं, पुराने सालों से ज़रूर मिलाइए, अन्य लोगों के लेक्चर से कंपैरिजन कीजिए, आपको हमारे लेक्चर कितने मात्रा में प्रभावी लगते हैं हमें कमेंट कर कर भी बताइए, और आप हमारे पेड ग्रुप पर से जुड़ सकते हैं। Seven zero five four one six one two seven zero पर कॉल कर सकते हैं। कंप्लीट स्टडी के साथ बेहतर से बेहतर मैटर, व्यापक मैटर प्रदान किया जाता है, जिससे अलग आने की संभावना कुछ भी ना रहे। ये मेरी तरफ से पूरी कोशिश होती है। इतने प्रश्न मेरे ही लेक्चर से आए जिससे आपकी सफलता सुनिश्चित हो सके। अगर आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे पेड ग्रुप दो हैं, एक नेट के लिए है, नेट jrf के लिए, जिसकी फीस पाँच हज़ार रुपये है, और assistant professor, प्रोफेसर के लिए और प्लस PGT के लिए फीस है वो है पच्चीस सौ रुपये, एग्जाम तक के लिए प्रभावी है, जबकि नेट की फीस एक ईयर के लिए वैलिड है। तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, अपनी सफलता सुनिश्चित कर सकते हैं। Thank you very much.